क्या welded joint permanent joint होता है या फिर temporary joint हम लोग इसको permanent joint की category में रखते हैं क्यूंकि अगर आपने कोई दो object को join किया है with the help of weld तो वहाँ पे अगर आपको उसको अलग करना है तो आपको joint को तोड़ना पड़ेगा तो जिदर भी आपको joint को तोड़ना पड़ता है वो हो जाता है permanent joint तो welded joint आता है permanent joint की category में और अगर हम लोग nut और bolt की बात करेंगे तो वहाँ पे क्यूंकि temporary arrangement रहता है मतलब हम लोग उसको easily open और close या फिर tight और loose कर सकते हैं तो यह आते temporary joints के category में और welded joint आता है permanent joint की category में